हेलो स्टूडेंट्स, तो अब हम करेंगे Question number 7। तो Question number 7 क्या कहता है, सिंप्लीफाई एंड सॉल्व, यानी पहले हमें इसको सिंप्लीफाई करना है और फिर सॉल्व करना है। तो यहाँ पे हम इसको पहले सिंप्लीफाई कर लेते हैं। ये हमारी एक लीनियर इक्वेशन दे रखी है, तो सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, यहाँ पे इस थ्री को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे तो ये हो जाएगा थ्री टी, इस थ्री को इससे मल्टीप्लाई करेंगे माइनस का नाइन, फाइव को अंदर ले जाएंगे तो फाइव टू ज़ा टेन टी, इस फाइव को इससे मल्टीप्लाई करेंगे फाइव वन ज़ा फाइव। ये क्या इंप्लाई करेगा, यहाँ पे ये थ्री टी है ना, इसको सॉल्व करने के लिए क्या करना पड़ता है, वेरिएबल्स को एक तरफ कर लेते हैं और नंबर्स को एक तरफ। यहाँ पे ये थ्री टी है, इसको ऐसे लिख लेते हैं, इस टेन टी को हम इधर ले आते हैं, ये आ जाएगा माइनस का ten t is equals to, यहाँ पे नाइन को हम राइट साइड में ले आते हैं तो ये हो जाएगा फाइव प्लस नाइन। यहाँ पे ये थ्री टी है, टेन टी है, टेन टी में से थ्री टी जाएगा तो ये बचेगा माइनस का seven t is equals to nine में फाइव ऐड करेंगे ये हो जाएगा फोर्टीन। यहाँ से अगर हम देखें तो टी इज इक्वल्स टू क्या आएगा, यहाँ पे जो माइनस का सेवन है ना, इसको हम पूरे को इधर डिवीजन में ले जाएंगे तो ये हो जाएगा माइनस का फोर्टीन अपॉन सेवन। सेवन का टेबल पढ़ते हैं, सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो ये इंप्लाई करेगा t is equals to minus का टू। ये हो जाएगा हमारा आंसर। क्वेश्चन समाप्त। नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चंस। आज के लिए बस इतना ही।